हेलो एवरीवन, जैसे आप देख पा रहे हो आज के हमारे इसमें बैकग्राउंड में बहुत सारी लाइट्स रखी गई है और ये सारी लाइट्स है जो मैं खुद वेडिंग्स में बहुत यूज़ करती हूँ। अगर आप एक वेडिंग Cinematographer है या फिर आप एक वेडिंग फोटोग्राफर है, ये सारी लाइट्स आपके camera किट में होनी चाहिए जिससे आपका काम और बेहतर हो सकता है। देखिए, ये मेरा जो है पर्सपेक्टिव है, मेरा काम करने का तरीका है, सबके काम करने के तरीके के हिसाब से थोड़ा बहुत अलग-अलग हो जाता है, ठीक है। अच्छा, आप अगर इस चैनल पर नए हो तो मैं आपको बता दूं कि हम जो है photography educators की इस चैनल पे काफ़ी सारे इन्फॉर्मेटिव ट्यूटोरियल्स लेके आते हैं जहां पे आप Photography और Cinematography बेहतर ढंग से कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि हम इस चैनल के ऊपर सीरीज़ चला रहे हैं जहाँ पे हम लोग ने Photography की पूरी सीरीज़ सिखाई, Cinematography सिखाई, एडवांस Photography सिखाई एंड अब हम वेडिंग Photography और Cinematography को बेहतर कैसे कर सकते हैं उसकी पूरी सीरीज़ चला रहे हैं। सो, अगर आपको हमारे इस चैनल में इंटरेस्ट आता है प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें वो सारे दोस्तों के साथ जिनको भी वेडिंग में या फिर सिर्फ Photography Cinematography में इंटरेस्ट है। तो अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली लाइट जिसको मैं आपके सामने बताना चाहूँगी वो है हमारी पोर्टा लाइट। बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली, कुछ 2000 के अंदर, ढाई हज़ार के अंदर आपको ये लाइट मिल जाती है। इसका पावर बहुत अच्छा है, इसका पावर 1000 वॉट का है, ठीक है। तो जो भी शादियों में हम लोग जाते हैं, ऐसी अगर एक से लेके चार अलग-अलग पोर्टा लाइट्स हम लोग लेके जाते हैं, जिसके हिसाब से वहाँ पे हम लोग एक स्टैंड लगाते हैं। ये पोर्टा लाइट लगा दी है, पोर्टा लाइट के ऊपर ट्यूब है, वो ट्यूब जो है कभी-कभी जल जाती है, फूट भी सकती है, इसीलिए हम लोग एक्स्ट्रा ट्यूब्स भी रखते हैं जो आप समझ लीजिए दो सौ ढाई सौ के रुपये में आपको मिल जाएगी। पोर्टा लाइट एक ऐसी चीज़ है जो commonly wedding photographers, cinematographers, videographers सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं। मतलब मुझे याद है जब मैं छोटी थी, बचपन से ही मैंने देखा है कि लोग इसको यूज़ कर रहे हैं और आज के डेट में यूज़ कर रहे हैं। इसका कारण है कि ये किफ़ायती बहुत है और इसमें पावर बहुत अच्छा मिल जाता है, ठीक है। इसके ऊपर लोग अम्ब्रेला लगाते हैं, अम्ब्रेला लगाते हैं ताकि ये जो हार्ड लाइट पोर्टा लाइट से आती है वो सॉफ्ट हो जाए। इसका सिर्फ एक माइनस पॉइंट ये है कि इसके अंदर से जो लाइट आती है वो बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, हार्श होती है, और क्योंकि ये एक पोर्टा लाइट है, मतलब एक हैलोजन जैसी लाइट है, जिसके कारण पूरी वेडिंग में जो है बहुत गर्मी हो जाती है, गरम गरम कर देता है पूरा एनवायरनमेंट, ठीक है। ये कूलिंग लाइट नहीं है। सो, अगर आप एक पोर्टा लाइट यूज़ करते हो, यूजुअली हम लोग कैल्विन 3200 तक रखते हैं ताकि हमारा जो एक टंगस्टन बल्ब होता है, तो इसकी जो ट्यूब होती है वो एकदम टंगस्टन बल्ब की तरह होती है, तो इसके कारण हमारा वाइट बैलेंस कैल्विन 3200 हो जाता है सारे कैमराज में। एंड इसके ऊपर यहाँ पे जो स्लॉट है वहाँ पे हम हमारा अम्ब्रेला लगा देते हैं और ये स्टैंड पे कनेक्ट करके जो भी वेडिंग में जाते हैं, सपोज मंडप है तो 3 से 4 पोर्टा लाइट मंडप के ऊपर लगते हैं, कम से कम 2, दो सामने से तो मार ही देते हैं, अगर लगे तो और दो पीछे लगा सकते हैं। ऐसे करके अगर जितनी ज़्यादा पोटा लाइट्स है, मतलब तीन हज़ार, चार हज़ार वॉट जितना पावर है, उतना ज़्यादा आपका अच्छा काम होगा। पोटा लाइट यूज़ करते हैं काफ़ी लोग, पहले हैलोजन यूज़ करते थे, ये भी आज के ज़माने में काफ़ी लोग यूज़ करते हैं। दिक्कत ये है कभी-कभी ये जल जाता है, कभी-कभी इसका फ्यूज़ उड़ जाता है, कभी-कभी you know आपको इसका चार्जिंग का प्लग नहीं मिलता है, कभी चार्जिंग का प्लग मिले, क्योंकि इसका पावर बहुत ज़्यादा है, एक हज़ार वोट तक का पावर है, तो जहाँ पर भी आप इसको प्लग लगाने जाओगे हो सकता है कि वो प्लग ही उड़ जाए। तो बड़ी-बड़ी होटलों में ऐसे भी इंसिडेंसेस हुए हैं जहाँ पे उनका जो वो प्लग था वही पूरा उड़ गया, वो स्विच बोर्ड ही पूरा उड़ गया। तो ये सारे इंसिडेंसेस पोटा लाइट में होते हैं, ठीक है। तो ये इसके माइनस पॉइंट है, पर प्लस पॉइंट तो यही है कि इसका किफ़ायती है, हाई पावर है, सालों से लोग यूज़ कर रहे हैं एंड सभी को ये जम गया है, ठीक है। सो ये एक पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट आता है हमारी एलसी। एलसी जो गोडोक्स वालों ने स्टार्टिंग में चालू किया था, स्टिक लाइट कहा जाता है इसे। L C five hundred R, L C five hundred R mini, one thousand R, ये सारे वेरिएंट्स उन्होंने निकाले हैं। ये एक आर जी बी लाइट है, इसके अंदर से आपको कलर कलर के जो है आर जी बी मिलते हैं, जिससे हम लोग जो है ब्राइडल पोर्ट्रेट लेते हैं, तब हम लोग उनको कट लाइट की तरह यूज़ करते हैं, कभी-कभी फेस पर यूज़ करते हैं। इसके अंदर अलग-अलग मोड्स हैं, तो अगर आपको डिस्को टाइप मोड चाहिए या फिर आपको कुछ कैंडल लाइट जैसा मोड चाहिए, ये सारे मोड्स इसके अंदर अवेलेबल होते हैं। ये स्टिक लाइट का जो फैशन है वो फ़िलहाल तीन साल से तीन चार साल के अराउंड इसका फैशन आ गया है, जहाँ पे सारे photographers स्टिक लाइट यूज़ कर रहे हैं। गोडोक्स ने इसको शुरू किया था, उसके बाद बहुत सारे ब्रांड्स ने स्टिक लाइट बनाना शुरू कर दिया, आरजीबी वाली स्टिक लाइट बनाना शुरू कर दिया। तो ये काफ़ी कॉमनली यूज्ड है। I guess Nanlite, Zhiyun, Hifin, Simpex, बहुत सारी ब्रांड्स हैं जिन्होंने भी ये जो है स्टिक लाइट बनाना शुरू कर दिया। अच्छा, कौन सी स्टिक लाइट लेनी चाहिए? देखिए, हम गोडोक्स की यूज़ करते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि दूसरी ब्रांड्स बुरा बनाती है। सबका अपना अपना वोल्टेज होता है कि वो कितना पावर देगी, एंड वोल्टेज के साथ साथ आपको ये भी चेक करना है कि उसका सी आर आई इंडेक्स क्या है। मतलब पावर तो दे रही है, पर ट्रू एक्चुअल पावर कितना आपको मिलने वाला है वो भी उसमें लिखा हुआ रहता है। सिर्फ वोल्ट इतना है ऐसे करके उसको खरीदते नहीं है, ठीक है। वो वोल्ट इतना है पर वो कितना थ्रो देगी वो भी आपको चेक करना है, उसकी इंडेक्स भी आपको चेक करनी है। सो ये जो चीज़ है वो आपको जो है तकरीबन पाँच हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार की रेंज में स्टिक लाइट्स मिल जाती है। हम कभी-कभी दो ही स्टिक लाइट यूज़ करके सारी पोर्ट्रेट Photography वेडिंग में कर लेते हैं, कभी इसके कट लाइट की तरह यूज़ करते हैं, कभी ब्राइडल के गेटिंग रेडी शॉट में उसको पीछे से कुछ कलर वाली इफेक्ट देने के लिए यूज़ करते हैं। जब स्टिक लाइट्स नहीं थी तब हम क्या करते थे कि जो नॉर्मल एलईडी लाइट्स होती थी उसके ऊपर जिलेटिन का पेपर लगाते थे, और जिलेटिन के पेपर लगाने के बाद हम जो है कलर वाली लाइट का अनुभव लेते थे, जेल्स लगाते थे।
अब वो जेल वेल का फैशन ही चला गया, क्योंकि हम सभी लोग जो है बहुत ही कन्वीनियंटली इसके अंदर ही अलग अलग कलर्स यूज़ कर लेते हैं। तो काफ़ी ईजी कन्वीनियंट लाइट है एंड आई थिंक आजकल सारे वेडिंग फोटोग्राफर्स, सिनेमाटोग्राफर्स इसको रखना शुरू कर दिया है। इसके बाद जो हमारी तीसरी लाइट है वो है ज़्यून मोलूस 200। देखिए ये ऐसी लाइट है, अगर आप पोर्टा लाइट यूज़ नहीं करना चाहते, आपको लगता है यार पोर्टा लाइट बहुत ज़्यादा हैवी है, इसका जो थोड़ी कूलिंग है, अच्छा हो सकता है कि हमें बैटरी ऑपरेटेड लाइट चाहिए कि हमको प्लग लगाने की मगजमारी नहीं, अच्छा ज़्यादा वोल्टेज ना ले ले ऐसी लाइट चाहिए, आपको बाई कलर चाहिए, मतलब आपको नहीं चाहिए कि इतनी येलोइश लाइट आपकी camera में आए, आपको चाहिए कि भाई प्योर वाइट कलर आना चाहिए। तो वाइट कलर से लेके वार्म कलर, ये सारे लाइट्स के जो कलर है वो आपको ऐसी लाइट्स में मिल जाते हैं। ये ज़्यून की मोलूस 200 है जिसमें 200 वॉट है, जिसका का पावर काफ़ी अच्छा पड़ता है। आपको ऐसी दो लाइट्स चाहिए रहेगी स्टेज के ऊपर लगाने के लिए, या फिर आपको मंडप के अंदर चार लाइट की रिक्वायरमेंट रहेगी, फिर उसका बजट बढ़ जाता है। इसमें क्या होता था, दस हज़ार में चार लाइट मिलती थी, इसमें क्या हो रहा है कि ये बीस पच्चीस हज़ार तीस हज़ार से स्टार्ट होती है, ठीक है, तो उसकी रेंज बढ़ जाती है। तो अगर आपको, क्योंकि देखिए पोर्टा लाइट थोड़ा बेसिक हो जाता है, उसमें प्रॉब्लम्स भी है, वो सारे प्रॉब्लम्स के जो सोल्यूशन है वो सारे जो है ऐसी लाइट्स यूज़ करने से आपका निकल सकता है, पर उतना आपका बजट होना चाहिए। तो आप अगर देखो गोडोक्स की S L sixty, M L sixty, S L sixty जो है प्लग वाली है, एम एल सिक्सटी जो है आपको बैटरी ऑपरेटेड मिल जाती है। तो इसके लिए जो है काफ़ी सारे लोग इसको यूज़ करना शुरू किया है। जब हम लोग कपल के पोर्ट्रेट लेते हैं, काफ़ी बार स्टिक लाइट जो है उतना कुछ सॉफ्टनेस नहीं देगा। स्टिक लाइट के ऊपर क्या होता है, एक प्लास्टिक लग जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यून वालों ने इसके ऊपर एक डिफ्यूज़र भी लगाया था, मतलब वो भी आपको उसके साथ मिलता है। पर अगर आपको चाहिए एक प्रॉपर सॉफ्ट बॉक्स जैसा इफेक्ट आए, वो सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मिलती है, जिसके ऊपर आप अलग-अलग सॉफ्ट बॉक्सेस लगा सकते हो, स्ट्रिप बॉक्सेस, ऑक्टा बॉक्सेस लगा सकते हो, अम्ब्रेला लगा सकते हो, जिससे जो कपल पोर्ट्रेट लेते वक्त जो सॉफ्टनेस आनी चाहिए वो मिल जाती है। इसके बाद जो लाइट आती है हमारी नेक्स्ट लाइट है एक कॉम्पैक्ट लाइट, ठीक है। ये हमारे पास अभी है सी एक्स हंड्रेड ज़्यून की, ठीक है। तो ये ज़्यून की लाइट सी एक्स हंड्रेड मतलब हंड्रेड वॉट की कॉम्पैक्ट लाइट है। अभी इसका पावर काफ़ी अच्छा है, सौ वॉट तक का पावर है, राइट। अब जो है ये अभी अभी फैशन में आया है कि हम जो है कॉम्पैक्ट लाइट्स हाई पावर वाली भी अब मार्केट में मिलना शुरू हो चुकी है। ज़ियोन वालों ने इंट्रोड्यूस किया, उसके बाद गोडोक्स वालों ने इसको इंट्रोड्यूस किया, अब धीरे धीरे जो है अलग अलग ब्रांड्स उसको इंट्रोड्यूस करेगी। बट ये हम लोग बहुत सारी जगहों पे यूज़ करते हैं, जैसे कि अगर गेटिंग रेडी शॉट लेना है, मुझे चाहिए, मेरे को जो ज्वेलरी है वो ज्वेलरी का गेटिंग रेडी लेना है, तब मैं इसको यूज़ करती हूँ। फिर अगर मेरे को जो है इसमें गोबो का लगाया है, देखो इसमें एक फ़िल्टर लगाया है जो गोबो का काम करता है। अलग अलग जो है इसमें आप शेप्स वगैरह सब कुछ डाल सकते हो। तो ये सारे शेप्स की वजह से हम लोग ने रिसेंटली एक एंगेजमेंट शूट में कपल पोर्ट्रेट करते वक्त जो है अलग अलग शेप्स वाले भी शॉट इसमें से लिए थे।
तो अगर हमें ऐसी कुछ क्रिएटिविटी करनी है या फिर हमें पीछे से थोड़ा सा कट लाइट डालना है या फिर रिंग का शॉट ले रहे हो, रिंग में कहीं से पीछे से कट लाइट डालनी है, ये सारी माइन्यूट चीज़ें लेने के लिए इमरजेंसी लाइट या फिर माइन्यूट चीज़ों के लिए लाइट यूज़ करना और अपने बैग में रखना बहुत ज़रूरी है। सो, ये वाली जो लाइट है, इतना ही है कि ये लाइट आप जो है camera के ऊपर नहीं लगा सकते, लगा सकते हो, इसका भी यहाँ पे एक अटैचमेंट है, पर प्रेफर्ड होता है कि ये कितनी हैवी लाइट हो जाती है तो यूजुअली वो camera के ऊपर लोग नहीं लगाते, पर उसके बदले आप जो है ऐसी लाइट्स यूज़ कर सकते हो। ये भी हम लोगों ने काफ़ी यूज़ किया था। ये आई गेस डिजिटेक का लाइट है, ठीक है, और ये कुछ बारह वोट की आर जी बी लाइट है, इसमें भी आर जी बी रंग छूटते हैं। ये जो है बाई कलर है पर ये आर जी बी है, तो अलग अलग जैसे कभी ऐसा कट लाइट डाल दिया, कभी भी यहाँ से लाइट डाल दिया, कभी ऊपर से लाइट डाल दिया। अच्छा ये भाई कुछ कोई भी लाइट नहीं है, एकदम अंधेरा है भाई, तू एक लाइट डाल दे, ऐसे करके ऐसी लाइट्स को हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको अलग अलग जो है आर जी बी वगैरह भी मिल जाएंगे। इसके बाद का जो पॉइंट है वो है हाको का, ठीक है। हाको एक ऐसी ब्रांड है जो ये एक लाइट के लिए काफ़ी फेमस हो चुकी है। ये जो दो लाइट्स है जो आप यहाँ पे देख रहे हो, इससे स्पॉट वाली इफेक्ट मिलती है, जो चीज़ आपको इसमें भी मिलती है, ठीक है, यहाँ से भी मिलती है, पर ये बहुत सस्ती लाइट है इसके कंपैरिजन में, ये काफ़ी सस्ती है। ऑफकोर्स इसकी क्वालिटी जो लाइट का थ्रो होना चाहिए वो उतना भी कुछ खास नहीं है, नॉर्मल है, क्योंकि पैसा भी बहुत नॉर्मल है, ठीक है। और इसमें जो है एक स्पॉटिंग है, तो आप ऐसा स्पॉट वगैरह दे सकते हो, थोड़ा सा ऐसा कुछ आपको फ़िल्टर वगैरह करना हो, कभी ऐसा हो कि ज्वेलरी है, ज्वेलरी के ऊपर आप ऐसा लाइट घुमा रहे हो, ये सारी चीज़ें आपको इस सबसे मिल जाती है। हाको एक ऐसी ब्रांड है जो इस लाइट के ऊपर जेल्स भी लेके आई है, तो आप येलो रेड ऐसे जेल्स भी लगा सकते हो। काफ़ी सारे वेडिंग सिनेमाटोग्राफर्स, काफ़ी सारे ये एक लाइट अपने अंदर रखते हैं। कभी कुछ क्रिएटिविटी सूझती है, या कभी कुछ ऐसा स्पॉट वाला इफेक्ट करना होता है, या कभी कुछ ऐसा चाहिए कि भाई कपल के फेस में ऐसा लाइट यहाँ से वहाँ हो, ये सारी चीज़ें स्टिक लाइट से ना बहुत कम पॉसिबल होती है। स्टिक लाइट काफ़ी लंबी होती है, थोड़ा स्पॉट इफेक्ट जो है इसमें आपको तुरंत मिल जाता है। क्वालिटी कम है, पैसा कम है, पर आपकी बैग में रखना आसान हो जाता है, कुछ कुछ इफेक्ट्स के लिए अच्छा पड़ता है, ठीक है। अभी जो है यहाँ पे हमारी जो ये लाइट है, इसके ऊपर एक अच्छी बात यह है कि आजकल की जो कॉम्पैक्ट लाइट्स आई है, स्पेशली ये ज्यून की जो सी एक्स हंड्रेड वाली लाइट है, इसके ऊपर आप ज्यून टू बोवेंस माउंट का एक कन्वर्टर आता है वो लगाइए, तो आप इसके ऊपर आप बड़े बड़े सॉफ्ट बॉक्स, ऑक्टा बॉक्स भी कनेक्ट कर पाओगे। तो अगर आप ये वाली लाइट यूज़ करते हो जो 200 वॉट की है, ठीक है, उसके सामने ये 100 वॉट की है, प्राइसिंग से सस्ती है, but at the same time इसकी क्वालिटी, इसका पावर ज़्यादा होगा, बट फिर भी अगर आप कोई कॉम्पैक्ट लाइट में सॉफ्ट बॉक्स वगैरह लगाना चाहते हो, वो भी आजकल ऑप्शन मार्केट में खुल गए हैं। इसके बाद last but not the least, flash lights.
सिनेमाटोग्राफर्स और वीडियोग्राफर्स के कोई काम की चीज़ नहीं है, पर सारे फोटोग्राफर्स के लिए बहुत काम की चीज़ है। कोई भी ट्रेडिशनल फोटोग्राफर हो, एक अच्छी फ्लैश लाइट में इन्वेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। चाहे आप देखिए, काफ़ी बार बजट नहीं होता है तो लोग जो है ढाई तीन हज़ार वाली फ्लैशेस लेते हैं, जो डिजिटेक सिम्पेक्स में आती है, जो पाँच हज़ार से रेंज होती है, आठ हज़ार की रेंज होती है। आपका बजट वो है, आप वो लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, पर अगर आप गोडोक्स वाली ब्रांड या और भी जो ब्रांड्स होती है उसमें जब आप जाते हो, बात फ़र्क सिर्फ इतना होता है। हम लोग देखिए ये वाला गोडोक्स वाला लाइट यूज़ करते हैं, ठीक है, ये वी वन सी प्रो है। जब आप उसमें इन्वेस्ट करते हो, फ़र्क इतना होता है कि उसका रिसाइकलिंग टाइम फास्ट होता है। मतलब एक फ्लैश गिरने के बाद दूसरी फ्लैश को ज़्यादा टाइम नहीं लगता है रिसाइकल होने में। इसके लिए हम लोग वो वाली फ्लैश यूज़ करते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि डिजिटेक और सिम्पेक्स आपको बुरा बेच रहा है, वो भी आपको अच्छी ही फ्लैशेस बेचते हैं, पर कम दाम में बेच रहे हैं। तो कम दाम में बेच रहे हैं, क्वालिटी भी अच्छी देते हैं, बस थोड़ा पावर में, और पावर उसका गाइड नंबर लिखा हुआ रहेगा। एक का एक फ्लैश का गाइड नंबर ज़्यादा, गाइड नंबर मतलब उसका पावर ज़्यादा होता है, और दूसरी फ्लैश का गाइड नंबर थोड़ा कम रहता है। और इसी हिसाब से प्राइस में भी फ़र्क पड़ जाता है, पावर में भी फ़र्क पड़ जाता है, और उसकी जो रिसाइकलिंग स्पीड है उसमें भी फ़र्क पड़ जाता है। ये सारी लाइट्स अलग-अलग ब्रांड से है। मैं यहाँ पे कोई भी एक ब्रांड को प्रमोट नहीं कर रही हूँ, ठीक है। मैंने सारी लाइट्स के बारे में आपको समझाया। अब ज़्यादा क्वालिटी वाली अच्छी वाली लाइट्स जो बहुत पावर वाली होती है, जिसका कलर की डेंसिटी भी बहुत अच्छी होती है, वो आपको मिलेगी। बट हमारा बजट क्या है? wedding फोटोग्राफर आज एक दिन का पचास हज़ार भी लेता है और एक दिन का पचास लाख भी लेता है, ऐसे भी wedding फोटोग्राफर है। तो आप कौन सी रेंज में बैठते हो? आप एक दिन का कितना पैसा लेते हो? पाँच हज़ार लेते हो, पचास हज़ार लेते हो, पचास लाख लेते हो, क्या लेते हो? तो उस हिसाब से हमारी किट बनती है। दिमाग में यही होता है भाई camera लेना है, camera तो ले लोगे पर लाइट के बिना Photography होने वाली है। लोग लेंसेज को नज़रअंदाज करते हैं, लाइट्स को नज़रअंदाज करते हैं, ये गलत है। camera की बॉडी तो भाई तुम्हारा आधा हिस्सा है, तुम जो भी पैसा खर्चने वाले हो। आज तुम दो लाख रुपया camera की बॉडी में डाल रहे हो, दो लाख रुपया लेंसेज में डालना पड़ेगा, एक लाख रुपये में से तीस चालीस हज़ार रुपये आपको ये सारे जो है लाइट्स में डालना पड़ेगा, एस डी कार्ड, बैटरी, कितनी सारी चीज़ें। ऐसे करके आपका बजट बनना चाहिए। और उस बजट में आप क्या एक दिन का लेते हो और उस हिसाब से आपको ये सारी लाइट्स में इन्वेस्ट करना पड़ता है। अच्छा, मैं कौन सी इसमें से लाइट लूँ? मैंने जैसे बताया ये सारी लाइट्स हम यूज़ करते हैं, अलग-अलग वेडिंग सिचुएशन में अलग-अलग यूज़ होता है। कभी मंडप पे पोर्टल लाइट यूज़ करते हैं, कभी पोर्ट्रेट लेते वक्त हम लोग ये ज्यून की लाइट यूज़ करते हैं, कभी कट लाइट देने के लिए स्टिक लाइट यूज़ कर लेते हैं, कभी फैमिली का पोर्ट्रेट वगैरह लेना है फ्लैश लाइट यूज़ कर लेते हैं, कभी हमें लगे कि भाई थोड़ा सा ऐसा कुछ क्रिएटिव लेना है ये वाला यूज़ कर लेते हैं, कभी समय नहीं मिला ये वाला यूज़ कर लेते हैं। तो कहने का ये है कि भाई अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग लाइट्स की इस्तेमाल करती है, एक लाइट में सब कुछ नहीं हो जाता। तो आपको जो है उस हिसाब से भी आपका बजट बनाना है। चलो आज आप एक दो लाइट ले लो, फिर आगे चल के लाइट्स में भी अलग-अलग लाइट्स, फिर उसके सॉफ्ट बॉक्स, ये सारी चीज़ों में इन्वेस्ट करके इंसान जो है अपना सेटअप बनाता है।
ठीक है, सिर्फ camera खरीदना सेटअप नहीं होता। सो, कहने का यह है कि आज जो भी लाइट्स हम लोग खुद वेडिंग में यूज़ करते हैं उसके बारे में मैंने आपको समझाया। आने वाले videos में और भी सारी ऐसी इन्फॉर्मेटिव चीज़ों आप सीखेंगे। अगर आपको इंटरेस्ट है तो फिर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करें, शेयर करें। हमारा एक नया कोर्स है जो Photography को हम लोग एडवांस लेवल पे सिखाते हैं। अगर आपको ये एक पेड कोर्स है, अगर आपको ये कोर्स को एनरोल करना है, आप इस दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी और आप चाहो तो हमारा हर महीने कोर्स होता है जिसमें आप एनरोल करके ज्वाइन इन कर सकते हो। Thank you so much everyone, see you soon.